So hi everyone, welcome back to JK exam cracker. तो यहाँ पे हमारा रहेगा lecture number seven regarding light and ये रहेगा यहाँ पे लाइट के रिगार्डिंग लास्ट लेक्चर यहाँ पे। एंड ये वाले लेक्चर में हम फोकस करेंगे यहाँ पे वेव ऑप्टिक्स वाला पोर्शन जो है ना, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ देखेंगे। क्लियर, ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, बेसिक देखेंगे जहाँ से आपका एमसीक्यू पूछा जाएगा। एंड फिर इसी लेक्चर में हम यहाँ पे HUMAN EYE को कवर करेंगे, HUMAN EYE की वर्किंग को देखेंगे, HUMAN EYE के रिलेटेड जितने भी डिफेक्ट्स होते हैं, डिजीज़ होते हैं, उनको कवर करेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेंगे जहाँ से आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है उनको हम यहाँ पे कवर करेंगे। क्लियर। तो देखिए पहला जो टॉपिक है यहाँ पे that is total internal reflection. अभी तक हमने रिफ्लेक्शन पढ़ा था, रिफ्रैक्शन पढ़ा था, क्लियर। तो यहाँ पे हम देखेंगे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। क्लियर। तो देखिए मोस्टली आपका क्वेश्चन कहाँ पे पूछा जाएगा, आपका क्वेश्चन यहाँ पे एप्लीकेशंस पे पूछा जाएगा। क्लियर, ये आपको ध्यान में रखना है कि एप्लीकेशन आपसे पूछी जाएगी कि ये एप्लीकेशन किसकी है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की है, पोलराइजेशन की है, डिफ्रैक्शन की है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो देखिए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में आपको यहाँ पे आ, दो मीडियम्स का ध्यान रखना होगा, one is denser medium and another is rarer medium. And definition भी यहाँ पे कभी कभार पूछी जाती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हम किसे कहते हैं। तो पहला बेसिक पॉइंट जो आपको याद रखना है कि यहाँ पे लाइट ट्रेवल करेगी from denser to rarer medium. आपसे स्टेटमेंट दी जाएगी, आपको बोला जाएगा when light travels from rarer to denser, no that is wrong. तो लाइट ट्रेवल करनी चाहिए from denser to rarer medium. Clear. तो देखिए यहाँ पे अगर हमारे पास ये है कोई सरफेस, तो हमने देखा था अगर कोई सरफेस में ये आ रही है लाइट यहाँ पे, क्लियर, ये आ रही है लाइट, तो हमने देखा था जब लाइट किसी पर्टिकुलर एंगल पे आई तो वहाँ पे तीन फिनोमिना हो सकती हैं, one is reflection, another is refraction and another is absorption. Clear. तो देखिए लेट हमारे पास ये है यहाँ पे, देखिए ये हमारे पास ऑप्टिकली डेंसर मीडियम एंड बाहर क्या है, बाहर है रेयरर मीडियम एंड यहाँ पे हमने रखा है कोई सोर्स या फिर टॉर्च वगैरह, तो यहाँ से लाइट आ रही है। तो देखिए पहला यहाँ पे पहली रे, जब भी रे क्या आए, नॉर्मल आए, तो हमने देखा था वो रे क्या जाएगी, उसमें यहाँ पे ना तो रिफ्लेक्शन होगी ना ही रिफ्रैक्शन होगी। क्लियर। तो ये रे कुछ यूँ जाएगी। क्लियर। अब अगर यहाँ पे हम थोड़ा एंगल चेंज करें, यानी कि यहाँ पे हमने एंगल चेंज किया, यानी कि एंगल को हम मेजर करते हैं विथ नॉर्मल, यानी कि अगर यहाँ पे ये है नॉर्मल हमारे पास, ये है नॉर्मल, तो अगर हमने थोड़ा एंगल इंक्रीज किया अब तो लाइट अब यूँ जाएगी। अब जब लाइट यूँ जाएगी इसमें क्या होगी, इसमें थोड़ी बहुत यहाँ पे रिफ्लेक्शन भी होगी एंड यहाँ पे रिफ्रैक्शन होगी। लेट हमारा ध्यान किस पे है यहाँ पे, रिफ्रैक्शन पे। क्लियर। आप रिफ्रैक्शन पे ध्यान दीजिए दीजिए यहाँ पे, तो यहाँ पे रिफ्रैक्शन होगी इस एंगल पे। फिर अगर हम एंगल को इंक्रीज करें, क्लियर, तो यह है इंसिडेंस रे। क्लियर, यह है इंसिडेंस, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस को अगर हम इंक्रीज करें तो लाइट कुछ यूँ जाएगी। फिर अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को इंक्रीज करें, यानी कि यहाँ पे लाइट यूँ रिफ्रैक्ट गई, वो एंगल जहाँ पे लाइट जो है ना वो 90 डिग्री पे रिफ्रैक्ट करे। क्या करे? 90 डिग्री पे रिफ्रैक्ट करे। यानी कि यहाँ पे देखिए ये लाइट अब जा रही है 90 डिग्री पे, अगर आप देख रहे हो, अगर यहाँ पे आप नॉर्मल ड्रा करोगे तो ये एंगल क्या बन रही है यहाँ पे 90 डिग्री। क्लियर? क्या बन रही है? 90 डिग्री। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है क्रिटिकल एंगल का, यानी कि एंगल सी। क्रिटिकल एंगल क्या होती है? क्रिटिकल एंगल होती है एंगल ऑफ इंसिडेंस, कहाँ पे? डेंसर मीडियम में, angle of incidence in denser medium. Clear? And उस एंगल के लिए जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है ना, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन उस एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए अगर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या हो जाए, अगर angle of refraction rarer medium में 90 डिग्री हो जाए, क्या हो जाए? 90 डिग्री। यानी कि यहाँ पे जो अब रिफ्रैक्शन हो रही है वो किस एंगल पे हो रही है? वो 90 डिग्री पे हो रही है विथ नॉर्मल। तो इसको हम बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। क्या बोलते हैं? Critical angle. तो यहाँ पे अगेन मैं आपको समझाता हूँ, देखिए अच्छे से समझिए यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे कभी कभार डेफिनेशन भी पूछी जाती है। तो ये हमने लाइट को इस एंगल पे यहाँ पे लिया, तो ये आई इंसिडेंट रे, ये हुई रिफ्रैक्ट यहाँ पे, ये इंसिडेंट रे, तो ये रिफ्रैक्ट। जब हम एंगल को बढ़ा रहे हैं, तो जब हम यहाँ पे एंगल को बढ़ा रहे हैं तो वो एंगल जब आ, angle of refraction, angle of refraction कहाँ पे रियरर मीडियम में हो जाए इक्वल टू 90 डिग्री, यानी कि यहाँ पे देखिए ये है रिफ्रैक्शन, तो ये है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। जब ये एंगल 90 डिग्री हो जाए तो इसको हम बोलते हैं critical angle. Clear? I hope आपको समझ में आया होगा। तो क्रिटिकल एंगल पे ध्यान दीजिए। अब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है, तो देखिए ये है क्रिटिकल एंगल। यहाँ पे जब अग, अब अगर हम फर्दर इंक्रीज करें, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस को फर्दर इंक्रीज करें, यानी कि बियॉन्ड क्रिटिकल एंगल, तो वहाँ पे क्या होगी, वहाँ पे अब सिर्फ रिफ्लेक्शन होगी, no refraction will take place. यहाँ पे है no refraction, clear, no refraction will take place, यानी कि यहाँ पे अब खाली क्या होगी, यहाँ पे खाली अब रिफ्लेक्शन ही होगी, यानी कि रिफ्रैक्शन नहीं यहाँ पे ऑकर करेगी, यानी कि अब जो लाइट होगी ना वो खाली रिफ्लेक्ट बैक करेगी। यहाँ पे देखिए दोनों ऑकर कर रहे थे, रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन, यहाँ पे रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन। अब फर्दर अगर आप इंक्रीज करोगे इस क्रिटिकल एंगल के, आ, अगर इस क्रिटिकल एंगल को आप एक्सीड यहाँ पे करोगे, यानी कि एंगल अब अगर 90 डिग्री के पार जाएगा तो वहाँ पे खाली क्या होगी, खाली वहाँ पे अब रिफ्लेक्शन होगी। तो ये है basic funda total internal reflection का। तो इसको हम बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, यानी कि only reflection will occur, no refraction will occur, यानी कि रिफ्रैक्शन नहीं होगी, खाली रिफ्लेक्शन होगी यहाँ पे। तो इसको हम बोलते हैं total internal reflection. I hope आपको समझ में आया होगा। मेन आपको याद रखना है that is application. यहाँ पे पहली application mirage, then optical fibres, glittering of diamond, rainbow periscope. अब मिराज क्या होता है, अगर आपने देखा होगा किसी रेगिस्तान में जब आ, हम जाते हैं, अगर आप जाओगे वहाँ पे, अगर आप गाड़ी में ट्रैवल कर रहे हो या फिर किसी ऊँट पे ट्रैवल कर रहे हो तो आपको थोड़ा दूर यहाँ पे पानी दिखेगा। जब आप वहाँ पे जाओगे वहाँ पे आपको पानी नहीं दिखेगा, वहाँ पे आपको सिंपल रोड दिखेगा। फिर आप आपको थोड़ी दूर यहाँ पे पानी दिखेगा। तो जितना आप आगे देखोगे आपको लगेगा कि यहाँ पे है पानी। तो ये होता है क्या, इसको हम बोलते हैं मिराज, कहाँ पे, फिजिक्स में। क्लियर। तो एक टाइप का धोखा यहाँ पे, यानी कि मिराज होता है यहाँ पे एक टाइप का धोखा। तो ये यहाँ पे क्या फिनोमिना ऑकर करती है, यहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ऑकर करती है यहाँ, एंड यहाँ पे मिराज एप्लीकेशन आपको दिखती है। या फिर ऑप्टिकल फाइबर्स जो होते हैं, क्लियर, ऑप्टिकल फाइबर्स जिनको हम इंडोस्कोपी वगैरह में यूज़ करते हैं, क्लियर। इंडोस्कोपी ये क्या होती है, बायो में मैंने पढ़ाया था, क्लियर। तो यहाँ पे भी कौन सी एप्लीकेशन होती है, total internal reflection, clear. And optical fibres से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे याद रखिएगा कि ऑप्टिकल फाइबर्स को किसने इन्वेंट किया था, तो ये है नरेंद्र, नरेंद्र कपानी, नरेंद्र के A P A N E Y, इसको भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है, Narendra Kapany, clear, N A R I N D E R, Narendra Kapany ने ऑप्टिकल फाइबर्स को इन्वेंट किया है। Then glittering of diamond, आपने देखा होगा जो डायमंड की चमक वगैरह होती है ना, ये किसके कारण होती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण। या फिर रेनबो फिनोमेना किस कारण होती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण। या फिर पेरियास्कोप, अब पेरियास्कोप क्या होता है, देखिए पेरियास्कोप की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे है, ये है अंडर वाटर ऑब्जेक्ट यहाँ पे, क्लियर, ये है लैंड वाला पोर्शन हमारे पास, यानी कि टॉप लेयर ऑफ अर्थ, तो ये है अंडर वाटर ऑब्जेक्ट यहाँ पे। अगर इस अंडर वाटर ऑब्जेक्ट को आपको लोकेट करना है तो यहाँ पे आ, कुछ इंस्ट्रूमेंट जो है ना, कुछ यूँ होता है वो इंस्ट्रूमेंट, देखिए इस टाइप का इंस्ट्रूमेंट होता है। तो यहाँ पे आ, अगर बंदा है यहाँ पे, बंदे की आई है यहाँ पे, तो अगर ये वाला ऑब्जेक्ट हमें लोकेट करना है तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ से दिखेगा एंड फाइनली इमेज यहाँ पे आपको दिखेगी, यानी कि पेरियास्कोप यहाँ पे यूज़ होता है, क्लियर। यानी कि इमेज ये है ऑब्जेक्ट यहाँ पे, ये वाले ऑब्जेक्ट की इमेज आपको यहाँ पे दिखेगी, यानी कि आप इसको लोकेट कर पाओगे। तो पेरियास्कोप भी वर्क करता है ऑन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। जितने भी यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं इनको काफ़ी बार पूछा जा चुका है डिफरेंट पेपर्स में। नेक्स्ट है यहाँ पे scattering of light, clear, scattering of light. तो स्कैटरिंग केमिस्ट्री में भी पढ़ाया जाता है, लाइक टिंडाल इफेक्ट वगैरह, तो ये केमिस्ट्री में भी हमने पढ़ा था, क्लियर। तो अगर मैं स्कैटरिंग की बात करूं तो स्कैटरिंग देखिए ये है सन यहाँ पे, क्लियर, ये है सन यहाँ पे, क्लियर। तो सन अगर हम बेसिक बात करें या फिर बेसिक डेफिनेशन स्कैटरिंग की, तो स्कैटरिंग क्या होती है, जब भी लेट यहाँ पे है कोई एटम मेरे पास, क्या है यहाँ पे एटम, तो यहाँ पे आ रही है लाइट रे, क्लियर, ये फॉल कर रही है किस पे, एटम पे, ये है एटम यहाँ पे। अब एटम में क्या होते हैं, डिफरेंट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्लियर। अब जब लाइट यहाँ पे फॉल करेगी, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये वाइब्रेट करेंगे, क्लियर, ये क्या करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन्स अब क्या करेंगे, यहाँ पे एटम में वाइब्रेट करेंगे, क्लियर। इन टर्न जो वाइब्रेटिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पे, ये क्या करेंगे, ये री-एमिट करेंगे इसी लाइट को इन ऑल डायरेक्शन, यानी कि इस टाइप से यहाँ पे लाइट को क्या करेंगे, यहाँ पे री इमिट करेंगे इन ऑल डायरेक्शंस। तो इसको हम बोलते हैं स्कैटरिंग। यहाँ पे देखिए, यानी कि लाइट जो है ना ये हर तरफ आपको फैलती दिखेगी, इसको हम बोलते हैं स्कैटरिंग। सेम फिनोमिना कहाँ पे होती है, हमारे एटमॉस्फेयर में। ये लेट ये है हमारे एटमॉस्फेयर, हमारा एटमॉस्फेयर, तो ये है सन। यहाँ पे सन से क्या आती है, लाइट आती है। जो एटमॉस्फेयर होता है ना, यहाँ पे डिफरेंट पार्टिकल्स होते हैं एंड इन पार्टिकल्स की वाइब्रेशन के कारण क्या होता है, यहाँ पे जो लाइट फ्रॉम सन है ना ये स्कैटर्ड होती है ऑल ओवर our atmosphere. तो I hope आपको समझ में आया होगा। या फिर बेसिक डेफिनेशन, प्रैक्टिकल डेफिनेशन की अगर हम बात करें, अपने लैब में देखा होगा कि जब भी लाइट को पास किया जाता है थ्रू ए कोलॉइडल सॉल्यूशन, तो वहाँ पे क्या होती है, स्कैटरिंग होती है। ये है यहाँ पे कोई कोलॉइडल सॉल्यूशन, क्लियर। यहाँ पे आप लाइट का बीम लगाओगे, क्लियर। फिर ये जो लाइट आप बीम है ना, अगर आप साइड से देखोगे, क्लियर, अगर आप साइड से देखोगे आपको ये ब्लू दिखेगा, बट अगर आप एंड से यहाँ पे क्लियरली देखोगे, ये जो बीम बाहर निकलेगा ये आपको रेड दिखेगा। इसी को हम बोलते हैं स्कैटरिंग, क्लियर। अब स्कैटरिंग की इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है ना, जिनको आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ से एप्लीकेशन पे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको। आ, यहाँ पे है 0.1% चांस ही आपको डेफिनेशन पूछी जाए एंड 99% चांस है अगर स्कैटरिंग पे क्वेश्चन आए, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे क्वेश्चन आए, आपसे एप्लीकेशन ही पूछी जाएगी। तो ब्लू कलर ऑफ स्काई जो हम देखते हैं, it is due to scattering, clear, it is due to scattering. या फिर रेड कलर ऑफ सिग्नल्स जो होता है, यानी कि सिग्नल्स जो होते हैं वहाँ पे जो रेड कलर दिखता है, it is again due to scattering, क्योंकि यहाँ पे वेवलेंथ एंड स्कैटरिंग का फंडामेंटल फंडा यहाँ पे फंडा होता है, क्योंकि स्कैटरिंग जो है ना, अमाउंट ऑफ स्कैटरिंग जो होती है that is inversely proportional to wavelength raise to power four, clear. तो जितनी स्कैटरिंग होगी उतनी वेवलेंथ कम होगी, यानी कि जिस कलर की यहाँ पे वेवलेंथ कम होगी स्कैटरिंग ज़्यादा होगी, अकॉर्डिंग टू ये डिपेंड करेगा यहाँ पे कंडीशन किस टाइप की है, clear. Red colour at the time of sunrise and sunset, यानी कि जब सनराइज होता है या फिर सनसेट होता है वहाँ पे आपको रेड कलर शो होता है, क्लियर, सन में, तो वो किस कारण होता है, वो reddish colour, that is again due to scattering. या फिर black colour of sky, clear, in absence of atmosphere, यानी कि अगर एटमॉस्फेयर नहीं होगी तो हमें क्या दिखेगा, ब्लैक कलर ऑफ स्काई, तो ये भी किस कारण हो सकता है, it will be again due to scattering. Then Raman effect या फिर Tyndall effect, clear. Raman effect क्या होता है, रामन इफेक्ट होता है सिंपली वेवलेंथ में चेंज होना ड्यूरिंग स्कैटरिंग, तो it is called Raman effect, clear. जब भी किसी कोलाइडल सोल्यूशन के थ्रू यहाँ पे लाइट जाएगी तो यहाँ पे क्या होगा, जो वेवलेंथ है ना लाइट की वो चेंज होगी, इसको हम बोलते हैं रामन इफेक्ट या फिर टिंडाल इफेक्ट, आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, क्लियर। टिंडाल इफेक्ट क्या होता है, सिंपली स्कैटरिंग किनके द्वारा, कोलाइडल सोल्यूशन के द्वारा। तो ये अगेन किसकी प्रॉपर्टी है यहाँ पे, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की। नेक्स्ट है यहाँ पे इंटरफेरेंस ऑफ लाइट। तो इंटरफेरेंस ऑफ लाइट जो है ना, it is property of wave optics. तो यहाँ से क्लियर। तो ये वाले हाँ, यहाँ पे टॉपिक से इंटरफेरेंस ऑफ लाइट से जो भी हम डेफिनेशंस पढ़ेंगे, पोलराइजेशन, डिफ्रैक्शन, तो these are properties of wave optics. Clear. तो these are properties of wave optics. तो अभी तक हमने पढ़ा था रे ऑप्टिक्स। क्लियर। अच्छा, वेव ऑप्टिक्स में क्या है, ये पॉइंट्स आप खुद ध्यान यहाँ अपनी कॉपी में खुद नोट डाउन कीजिए। रे वेव ऑप्टिक्स में हम मानते हैं कि जो लाइट है ना, it is form of energy, but किस टाइप की है यहाँ पे, यानी कि लाइट जो है ना वो यहाँ पे बिलोंग करती है वेव को, या फिर लाइट यहाँ पे लाइट के पार्टिकल ट्रेवल, ट्रेवल करते हैं इन टर्म्स ऑफ वेव यहाँ पे। क्लियर। एंड वेव ऑप्टिक्स क्या कहता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये बोलता है कि जो लाइट है ना ये बिलोंग करती है विजिबल पार्ट ऑफ इलेक्ट्रोस्पेक्ट्रम को। हमने इलेक्ट्रोस्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम पढ़ा था कहाँ पे, वेव्स में। तो वेव ऑप्टिक्स में यही कॉन्सेप्ट है कि जो लाइट है ना ये बिलोंग करती है किसको, विजिबल पार्ट को। क्लियर। एंड लैम्डा यानी कि वेव लेंथ ऑफ लाइट जो है ना दैट इसको लिया जाता है 4000 टू 8000 एंगस्ट्रॉम। क्लियर। यानी कि इस इस रेंज में अगर लाइट लाई करती है तो यहाँ पे आपको वेव के अकॉर्डिंग इसको यहाँ पे स्टडी करना है। Clear. And most important point यहाँ पे जो वेव ऑप्टिक्स है ना ये लाइट वेव्स की किस प्रॉपर्टी को डिफाइन करता है, ये डिफाइन करता है कि जो लाइट वेव्स है ना, जो लाइट वेव्स है ना they are transverse in nature. Clear. They are transverse in nature. This is most important point, यानी कि light waves are transverse in nature, this is according to wave optics. Next है यहाँ पे इंटरफेरेंस। देखिए यहाँ पे आ रही है लाइट, क्लियर, यहाँ पे आ रही है लाइट, ये है एक बीम, ये है दूसरा बीम। तो इंटरफेरेंस क्या होती है, इंटरफेरेंस होती है non uniform distribution of energy. Clear. Like हमने बोला था आपको वेव क्या होती है, वेव होती है, वेव में जैसे हमने देखा था पार्टिकल्स क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं वहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे अगर हम इंटरफेरेंस की बात करें तो ये बोलता है कि phenomena of non uniform distribution of energy, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, नॉन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी किसी पर्टिकुलर मीडियम में जब यहाँ पे क्या हो जाए, यहाँ पे सुपर इम्पोजिशन हो जाए। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सुपर इम्पोजिशन हो रहा है किनका, लाइट वेव्स का। तो इसी फिनोमेना को हम बोलते हैं interference of light. Most important point ये हियर, कहाँ पे इंटरफेरेंस में, तो आपको याद रखना है कि यहाँ पे इंटरफेरेंस में जो एनर्जी होती है that is conserved. This is most important point here. Clear. And then अगर आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी में याद रखना है कि जो थिन फिल्म्स होते हैं कहाँ पे आ, वाटर में या फिर ऑयल, ऑयल वगैरह में फॉर्म होती है, जो फिल्म थिन फिल्म फॉर्म होती है कहाँ पे ऑयल में, आ, तो ये किस कारण होती है, it is due to phenomena of interference. Clear. आपने देखा होगा ऑयल या फिर वाटर जब इनको हम क्या करें मिक्स करें तो वहाँ पे क्या फॉर्म होती है, वहाँ पे थिन फिल्म फॉर्म होती है। तो ये किस कारण होती है, it is due to interference. Next है यहाँ पे पोलराइजेशन। क्लियर। पोलराइजेशन।
तो देखिए ये आ रहा है लाइट का बीम, क्लियर, ये आ रहा है लाइट का बीम। तो ये जो लाइट का बीम आ रहा है तो यहाँ पे जो लाइट है ना ये हर साइड में रिडिस्ट्रीब्यूट हो रही है। क्या हो रही है? हर साइड में यहाँ पे रिडिस्ट्रीब्यूट हो रही है। तो अगर हम लाइट के आगे यहाँ पे कोई पोलराइजर लगाए, क्या लगाए? पोलराइजर। तो अगर इस पोलराइजर के थ्रू ये लाइट जाएगी, ये लाइट का बीम जाएगा, तो ये जो लाइट है ना ये किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में फिक्स जाएगी। क्या जाएगी? फिक्स जाएगी। यानी कि इसके जो पार्टिकल्स हैं ना वो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट करेंगे, यानी कि उनको हम क्या करेंगे? रिस्ट्रिक्ट करेंगे। तो इस फिनोमेना को हम बोलते हैं पोलराइजेशन। ये काफ़ी बड़े कॉन्सेप्ट हैं, जनरली महीना लगता है इनको स्टडी करने में, बट यहाँ पे आप बेसिक याद रखिए, डेफिनेशन जिस टाइप से मैं आपको समझा रहा हूँ, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो एप्लीकेशन वगैरह है यहाँ पे, ये आप याद रखिए, क्योंकि आपका क्वेश्चन यही से बनेगा। तो इसको हम बोलते हैं क्या? पोलराइजेशन, यानी कि phenomena of restricting vibration of light किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में, क्लियर। तो जो पोलराइजेशन है ना, it shows transverse nature of light, यानी कि ये क्या शो करता है? Transverse nature of light. And जो साउंड वेव्स है ना, they don't show the phenomena of polarization, that is most important point. इन दो पॉइंट्स को अच्छे से ध्यान में रखिएगा, क्लियर। यानी कि पोलराइजेशन क्या शो करती है? ट्रांसवर्स नेचर, एंड जो साउंड वेव्स है ना, they don't show the phenomena of polarization. Next है यहाँ पे डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो देखिए अभी तक हमने देखा रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन, स्कैटरिंग, एब्जॉर्प्शन। तो डिफ्रैक्शन क्या है? तो डिफ्रैक्शन क्या है? डिफ्रैक्शन है in short phenomena of bending of light, clear. तो देखिए ये आ रही है लाइट एंड ये लाइट जो है ना किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में यहाँ पे बेंड, बेंड हो रही है, तो इसी को हम बोलते हैं क्या? डिफ्रैक्शन। एंड जो डिफ्रैक्शन फिनोमिना है ना ये आपको दोनों में दिखेगी, चाहे साउंड वेव्स हो या फिर लाइट वेव्स, यहाँ पे दोनों में आपको क्या दिखेगी? Phenomena of diffraction. Next है यहाँ पे human eye, clear, human eye. तो देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या रहेगा? यहाँ पे रहेगा important working of human eye and defects of vision यहाँ पे। तो देखिए ये है हमारी ह्यूमन आई, क्लियर, ये है, इसको यहाँ पे ब्रेक किया गया है डिफरेंट पार्ट्स में। तो we all know we all know that कि जो लाइट आती है हमारी ह्यूमन आई में तो वो इंटर करती है थ्रू कॉर्निया। पहला बेसिक पॉइंट कि लाइट इंटर करती है हमारी आई में किसके थ्रू? कॉर्निया के थ्रू। ये आपको पहला बेसिक पॉइंट पता होना चाहिए, क्लियर, यानी कि कॉर्निया के थ्रू। फिर यहाँ पे आता है आयरिस, क्लियर, या फिर इरस आप बोलो, क्लियर। तो यहाँ पे आता है आयरिस। तो आयरिस के बिहाइंड क्या होती है? आयरिस के बिहाइंड यहाँ, यहाँ पे आपको लेंस दिखेगी, क्लियर। यहाँ पे आपको ये है आयरिस, फिर यहाँ पे इसके बिहाइंड आपको क्या दिखेगी? लेंस दिखेगी यहाँ पे, क्लियर। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिखेगा पुपिल, क्या दिखेगा? ये वाला पोर्शन। तो देखिए ये है पुपिल, क्लियर, यानी कि hole at centre of iris, clear, या फिर आयरिस। तो hole at centre of iris जो है ना यहाँ पे, इसको हम बोलते हैं क्या? पुपिल, क्लियर, इसको हम बोलते हैं पुपिल।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिखेगा एक्वस ह्यूमर। तो देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा एक्वस ह्यूमर, क्लियर। अब ये एक्वस ह्यूमर क्या करता है, ये होता है वाटरी फ्लूइड। तो ये क्या प्रोवाइड करता है, जो इंटरनल आई है ना, इसको ये प्रोवाइड करता है ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स वगैरह ये प्रोवाइड करता है। कौन, एक्वस ह्यूमर, क्लियर। यहाँ पे होती है सिलरी मसल, क्लियर। तो यहाँ पे होती है, ये देखिए यहाँ पे है ऑप्टिक नर्व वगैरह, क्लियर। यहाँ पे अगेन आपको यहाँ पे आपको दिखेगा सिक्लेरिया आपको दिखेगा। अब सिक्लेरिया क्या होता है, सिक्लेरिया होता है आउटर मोस्ट लेयर किसका, आई बॉल का, जो कि प्रोटेक्शन देता है हमारी आई को, किसके, आ, किससे यहाँ पे अगर इंजरी वगैरह हो, clear. Then most important point जहाँ जो है यहाँ पे that is retina, clear. ये है रेटिना हमारे पास, ये है रेटिना। रेटिना में क्या होता है, लाइट आई कॉर्निया के थ्रू, तो इमेज कहाँ पे बनती है, इमेज फाइनली बनती है कहाँ पे, रेटिना में। ये जो ऑप्टिकल नर्व्स होती है ना, इनका काम क्या होता है, ऑप्टिकल नर्व्स जो होती है ना, ये कनेक्टेड रहती है विद ब्रेन, यानी कि हमारा जो ब्रेन होता है इसके साथ जो ऑप्टिकल नर्व्स होती है ना, ये कनेक्टेड रहती है एंड ये ट्रांसमिट करती है सिग्नल किससे, from retina to brain, clear. फिर जाके हमारी हमारी ब्रेन क्या करती है, वो इमेज को अंडरस्टैंड करती है एंड फिर वहाँ पे इमेज बनती है। एंड इमेज क्या बनेगी हमारी ब्रेन में, क्या बनेगी, इरेक्ट इमेज बनती है, क्लियर। अदरवाइज यहाँ पे आ, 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 आपको दिखेगा कि जो लेंस है ना, लेंस का इमेज फॉर्म करेगी, लेंस यहाँ पे real and inverted image form करेगी, लेंस यहाँ पे रियल एंड इन्वर्टेड, ये बेसिक पॉइंट है यहाँ पे। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज होते, होते हैं कि अगर लेंस यहाँ पे रियल एंड इन्वर्टेड, यानी कि इस टाइप की इमेज आपको दिखेगी, यानी कि अगर बंदा यूँ खड़ा है, बंदे का सिर ये है, लेंस में आपको यूँ दिखेगा, क्लियर। फिर यही ऑप्टिकल नर्व यहाँ पे हेल्प करती है क्योंकि ये ट्रांसमिट करती है सिग्नल टू ब्रेन, फिर ब्रेन इमेज को यहाँ पे रिकॉग्नाइज करता है, फिर यहाँ पे आपको सीधी इमेज दिखेगी, क्लियर। तो यहाँ पे देखते हैं अब वर्किंग। तो लाइट इंटर करती है हमारी आई को थ्रू कॉर्निया। जितने भी हाईलाइटेड पॉइंट है यहाँ पे, ये काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं एंड यहीं से आपका क्वेश्चन भी बनेगा। तो लाइट करती है इंटर हमारी आई को थ्रू कॉर्निया, फिर यहाँ पे आयरिस होता है, ये, ये क्या होता है, डार्क मस्कुलर डायफ्राम, ये क्या करता है, ये कंट्रोल करता है साइज ऑफ पुपिल, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है पुपिल। पुपिल क्या करता है, ये करता है regulate and controls the amount of light entering the eye, यानी कि कितनी लाइट हमारी आई में आएगी इसको कौन कंट्रोल करता है यहाँ पे पुपिल। नेक्स्ट है यहाँ पे सिलियरी मसल। तो सिलियरी मसल क्या करता है, ये एडजस्ट करता है फोकल लेंथ किसकी, आई लेंस की। Then जो आई लेंस है ना, अभी मैंने आपको मेंशन किया, ये क्या फॉर्म करेगी, real and inverted, but final image क्या बनेगी, फाइनल इमेज यहाँ पे इन्वर्टेड नहीं बनेगी, क्लियर, वो यहाँ पे सिंपली इरेक्ट बनेगी। Then image is formed on retina. तो इमेज कहाँ पे बनती है, इमेज बनती है रेटिना में। तो नेक्स्ट है यहाँ पे rod shaped cells of retina, clear. जो रेटिना है वहाँ पे सेल्स होती हैं एंड जो रॉड शेप्ड सेल्स वहाँ पे होती हैं ना, they are, they respond to intensity of light, यानी कि कितनी इंटेंसिटी ऑफ लाइट ये इसको एडजस्ट करता है, यानी कि कितनी इंटेंसिटी ऑफ लाइट आ रही है इसको कौन एडजस्ट करता है यहाँ पे, rod shaped cells. Cone shaped cells ये रेस्पॉन्ड करते हैं टू डिफरेंट कलर्स, यानी कि यहाँ ये याद रखिएगा C for cone and C for colours, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है ये पॉइंट्स, यानी कि कोन शेप्ड सेल्स जो होते हैं रेटिना में ये रेस्पॉन्ड रहते हैं किनके रिगार्डिंग, यहाँ पे कलर्स के regarding, and rod shaped cells जो है ना इनका काम क्या होता है, इनका काम होता है रेस्पॉन्ड करना किसको, इंटेंसिटी ऑफ लाइट को। नेक्स्ट है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको यहाँ पे याद रखने हैं। प्राइमरी कलर्स क्या होते हैं, प्राइमरी कलर्स होते हैं तीन, R G B, clear, R G B, red green blue, these are three primary colours. And अगर हम ह्यूमन आई की बात करें तो ह्यूमन आई होता है most sensitive to yellow colour, actual में ये होता है येलोविश ग्रीन, तो बट वही, बट आपको मेनली याद रखना होगा येलो। एंड कभी कभार अगर आपको येलोविश ग्रीन भी ऑप्शन दिया जाएगा, दिया जाएगा येलोविश ग्रीन, तो वो भी टिक कीजिएगा, क्लियर। एंड नेक्स्ट पॉइंट, अगर एक आई हम ओपन रखें तो हमारा जो व्यू होता है ना that is about 150 degree, 150 degree, that is about 150 degree. And जब हम दोनों आईज को ओपन रखते हैं तो हमारा जो व्यू बनता है that is 180 degree, यानी कि अगर हम एक ही आई को ओपन करें, एक को क्लोज रखें, तो हमारा जो व्यू एंगल बनता है that is 150 degree. Next है यहाँ पे पावर ऑफ एकोमोडेशन, क्लियर। अब पावर ऑफ एकोमोडेशन क्या होता है, ये होता है पावर ऑफ एकोमोडेशन है किसी भी आई की एबिलिटी, क्लियर, ताकि ये फोकस करे कि इनको जो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट्स हैं ना as well as near by objects, उनको क्या करें, उनको यहाँ पे आ, आ, उनको यहाँ पे क्या करें, उनको फोकस करें अच्छे से, क्लियर। तो इसी को हम बोलते हैं पावर ऑफ एकोमोडेशन। एंड ये कैसे होता है, बाय चेंजिंग फोकल लेंथ, यानी कि ये एडजस्ट किसको करता है यहाँ पे, ये एडजस्ट करता है यहाँ पे फोकल लेंथ को, क्लियर। तो देखिए जो पावर ऑफ एकोमोडेशन होता है नॉर्मल ह्यूमन आई का that is 25 centimetre, यानी कि लीस्ट विजन, क्लियर, जिसको हम बोलते हैं that is 25 centimetre, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पे कुछ डिफेक्ट्स ऑफ विजन, काफ़ी इंपॉर्टेंट, यहाँ से काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं डिफरेंट पेपर्स में। पहला है यहाँ पे मायोपिया या फिर शॉर्ट साइटेडनेस, क्लियर। तो देखिए ये जो है ना शॉर्ट साइटेडनेस, ये है यहाँ पे फॉल्स वर्ड, आपको ध्यान रखना है मायोपिया। मायोपिया क्या होता है, अगर ये है पर्सन कोई, क्लियर, ये जो पर्सन है ना ये यहाँ पे खाली किन को देख पाएगा, नियर बाय ऑब्जेक्ट्स को, यानी कि जो फार ऑब्जेक्ट्स हैं ना यहाँ पे पर्सन से, इनको ये क्लियरली नहीं देख पाएगा, क्लियर। तो इसको हम बोलते हैं मायोपिया, यानी कि यहाँ पे एक बंदा क्या करेगा, यहाँ पे ये नियर बाय ऑब्जेक्ट्स को अच्छे से देख पाएगा एंड जो फार ऑब्जेक्ट्स हैं ना उनको ये नहीं देख पाएगा, इसको हम बोलते हैं मायोपिया। एंड दूसरा नाम क्या है इसका, शॉर्ट साइटेडनेस, क्लियर। अब ये किस कारण होता है, ये होता है due to high converging power of lens, clear, या फिर लेस फोकल लेंथ, क्योंकि पावर ऑफ लेंस हमने देखा था, पावर ऑफ लेंस क्या होता है, one upon focal length, clear. यानी कि मायोपिया जो होता है it is due to high power of lens, यानी कि अगर पावर ऑफ लेंस जो है ना वो ज़्यादा है तो फोकल लेंथ क्या होगी, फोकल लेंथ कम होगी, यानी कि पावर ऑफ लेंस ज़्यादा या फिर फोकल लेंथ कम, इसके कारण क्या होता है मायोपिया। या फिर अगर जो आई बाल है ना वो काफ़ी लॉन्ग हो, होगी तो इनके कारण क्या होता है, इनके कारण मायोपिया डिफेक्ट होता है एक बंदे में। नेक्स्ट है यहाँ पे करेक्शन। अब करेक्शन कैसे होती है इस बंदे में, तो इसको सिंपली क्या दिया जाता है, इसको सिंपली वियर करने के लिए कनकेव लेंस दिए जाते हैं, तब जाके जो मायोपिया है ना ये करेक्ट होता है एंड ये दूर वाले ऑब्जेक्ट्स को भी देख पाता है। लाइक अगर कोई बंदा, आ, ये है हमारा स्टडी रूम, तो यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ होता है, यहाँ पे है डिफरेंट रोज, तो जो बंदा लास्ट में है ना इसको यहाँ पे अगर बोर्ड नहीं दिख रहा है तो इसको कौन सा डिफेक्ट होगा, इसको डिफेक्ट होगा मायोपिया का। एंड अगर ये है बोर्ड यहाँ पे एंड पहली ही लाइन में पहले ही बेंच पे अगर कोई बच्चा बैठा है, इसको ये वाला बोर्ड नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे क्या होगा, उसको यहाँ पे हाइपरमेट्रोपिया होगा। तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे हाइपरमेट्रोपिया। तो हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है, अभी मैंने आपको मेंशन किया, अगर ये है बोर्ड, ये है पहला बच्चा, क्लियर, यहाँ पे और बच्चे एंड ये है लास्ट वाला बच्चा। जो पहला वाला बच्चा है ना इसको यहाँ पे बोर्ड नहीं दिख रहा है, क्लियर, इसको यहाँ पे बोर्ड नहीं दिख रहा है, तो इसको क्या होगा, इसको हाइपरमेट्रोपिया होगा। यानी कि यहाँ पे दूर वाले ऑब्जेक्ट आपको क्लियरली दिखते हैं, बट जो करीब हो, होते हैं ना ऑब्जेक्ट वो आपको क्लियरली नहीं दिखते हैं, इसको हम बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया या फिर लॉन्ग साइटेडनेस। अब ये किस कारण होगा, ये होगा लेस पावर ऑफ लेंस, यानी कि अगर पावर कम है तो फोकल लेंथ क्या होगी, फोकल लेंथ इस कंडीशन में ज़्यादा होगी, या फिर अगर फोकल लेंथ ज़्यादा है, या फिर अगर जो आई बाल है ना वो टू शॉर्ट होगी इस कंडीशन में। अब करेक्शन की अगर हम बात करें तो मायोपिया के लिए कन, कनकेव लेंस वियर किए जाते हैं, तो इसके लिए यहाँ पे कन्वेक्स लेंस को वियर किया जाता है। तो ये बेसिक याद रखिएगा difference between myopia and hypermetropia. Next है प्रिसबायोपिया। प्रिसबायोपिया आपको जनरली किन में दिखेगी, जो ओल्डर पर्सन होते हैं फिफ्टी अबव सिक्सटी अबव, उनमें आपको क्या दिखेगा, प्रिसबायोपिया। एंड इसको भी करेक्ट किया जाता है by wearing convex lens. Next है यहाँ पे कैटरेक्ट। कैटरेक्ट क्या है, कैटरेक्ट वो कंडीशन है आई की जहाँ पे जो आई है ना वो क्या बनती है, वो बनती है क्लाउडी एंड जो, आ, जो भी बंदा यहाँ पे इसमें इन्वॉल्व होगा उसको यहाँ पे कुछ धुंधला धुंधला दिखेगा, यानी कि बाहर से उसको क्या दिखेगा, उसको दिखेगा कि जैसे यहाँ पे क्लाउडीनेस है किधर, कहाँ पे, हमारे एटमॉस्फेयर में या फिर इन्वायरमेंट में। नेक्स्ट है यहाँ पे एस्टिग्मेटिज्म। अब एस्टिग्मेटिज्म क्या होता है, एस्टिग्मेटिज्म होता है कि सेम डिस्टेंस पे, क्लियर, यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट, यहाँ पे सेम डिस्टेंस पे, क्लियर, यहाँ पे सेम डिस्टेंस पे, यानी कि eye can not focus on horizontal and vertical lines, यहाँ पे यहाँ पे वर्टिकल लाइंस एंड ये हॉरिजॉन्टल लाइंस, यानी कि सेम डिस्टेंस पे सेम टाइम पे आई इनको क्या कर पाती है, आई इनको यहाँ पे डिस्टिंग्विश नहीं कर पाती है। तो इस टाइप का डिफेक्ट क्या होता है, इस टाइप का डिफेक्ट होता है एस्टिग्मेटिज्म। यहाँ पे याद रखिएगा हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइन्स, ये है आपके लिए क्लू यहाँ पे। अब इसको करेक्ट किया जाता है बाय वियरिंग सिलेंड्रिकल लेंस, किसको, एस्टिग्मेटिज्म को। Next is glaucoma. Glaucoma defect होता है किसमें, एक्वस ह्यूमर में, यानी कि अगर एक्वस ह्यूमर में डिफेक्ट हो तो उसको हम बोलते हैं आ, क्या, यहाँ पे ग्लूकोमा। एंड एक्वस ह्यूमर क्या प्रोवाइड करता है, मैंने आपको मेंशन किया, ये ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है किसको, हमारी आई को।
नेक्स्ट है यहाँ पे colour blindness colour blindness colour blindness क्या होता है? अगर जो कोन सेल्स होती है ना, हमने देखा था rod cells and cone cells कहाँ पे? रेटिना में। क्लियर अगर कोन सेल्स जो है ना, ये एब्सेंस हो, क्योंकि इनका काम क्या होता है? रिस्पॉन्ड करना कलर्स को। यानी कि अगर कोन सेल्स एबसेंट होगी कहाँ पे? रेटिना में तो वहाँ पे बंदे क्या, में क्या होगा? वहाँ पे बंदे में कलर ब्लाइंडनेस होगा, यानी कि वो डिफरेंट कलर्स में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट है जीरोथैल्मिया जीरोथैल्मिया किसके कारण होता है? Due to vitamin A deficiency clear next is trachoma trachoma again defect of eye ये किस कारण होता है? It is due to bacterial infection तो these are nine defects in eye काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट है, ये वाले टॉपिक के रिलेटेड कुछ आई हुई important MCQs human eye is most sensitive to which colour तो मैंने आपको मेंशन किया कि इस कलर के regarding yellow and yellowish green भी होता है। Next the defect of vision in which a person can not see distant objects यानी कि दूर वाले ऑब्जेक्ट्स को नहीं देख पाएगा। क्लियर यानी कि उनको क्लियरली नहीं देख देख पाएगा। दैट इज़ मायोपिया यानी कि नियर बाय ऑब्जेक्ट्स को क्लियरली देख पाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे blue colour of sky is due to तो किस कारण होता है? डिस्पर्शन स्कैटरिंग डिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन तो blue colour of sky is due to scattering red colour is used as danger signal क्यों? क्योंकि ये किस प्रॉपर्टी के कारण होता है? That is again due to scattering image is formed on which part of human eye तो इमेज कहाँ पे बनती है? इमेज मैंने आपको मेंशन किया, इमेज बनती है कहाँ पे? रेटिना में इंटर करती है light through cornea thin film show colour जो थिन फ़िल्म होती हैं, वो कलर शो करती हैं किसके कारण? Due to phenomena of interference trachoma is the defect of तो ट्रैकोमा किसका डिफेक्ट होता है? ट्रैकोमा होता है डिफेक्ट ऑफ़ आई देखिए ऑप्शन कितने दूर दिए हैं ईयर आई ब्रेन हार्ट यानी कि अगर आपने थोड़ी बहुत भी स्टडी की होती तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे आप आंसर कर पाते। Which of the following colour is not a primary colour तो मैंने आपको मेंशन किया रेड ग्रीन ब्लू ये क्या होते हैं? ये होते हैं प्राइमरी कलर तो ब्लैक यहाँ पे प्राइमरी कलर नहीं होता है। फाइनल क्वेश्चन यहाँ पे पेरिस्कोप इज़ बेस्ड ऑन तो पेरिस्कोप की एप्लीकेशन यहाँ पे किस प्रॉपर्टी के आधार पे होती है? It is due to total internal reflection तो आई होप आपको लाइट वाला टॉपिक जो है ना अच्छे से समझ में आया होगा एंड जिनको थोड़ा बहुत भी डाउट रहा होगा तो वीडियो को दो बार देखिए एंड आपका जो डाउट है ना वो क्लियर हो जाएगा। तो बेस्ट ऑफ़ लक जिस भी एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर करते हैं यहाँ पे आ, मैंने अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दिया है आपको लाइट वाला जो टॉपिक है ना ये समझाने के लिए स्पेशली जो नॉन साइंस के बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स होते हैं ना उनको काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है लाइट में कि क्या क्या पढ़ें यहाँ पे कहाँ से पढ़ें क्योंकि यहाँ पे काफ़ी वास्ट टॉपिक है लाइट वाला। मैंने यहाँ पे स्ट्रिक्ट रखा है जो भी टॉपिक्स हैं ना उनको यहाँ पे स्ट्रिक्ट रखा है ज़्यादा डेप्थ में भी कवर नहीं कराए हैं वही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे कराए हैं जिनके यहाँ पे पूछे जाने के चांस हैं। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care bye bye.